एलो एवरिबन गुड मॉर्णिंग कैसे हूँ आप सब आसा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे मस्त होंगे स्वस्त होंगे तो दोस्तों यहां पे मैं अपराजिता का गास लगाई थी एक गास तो काम करने वाला आदमी आके काट के चला गया और यह वाला देखी कितना प् लू बलू रहता ना बहुत प्यारा लगता है तो दोस्तों आज मोर्निंग में मैं क्या-क्या ब्रेक्फस्ट में बनाई वह आज आप लोग से शेयर करेंगे वीडियो छोटा सा है तो कर डाइली से चली गई थी तो इसलिए जल्दी बुलोग हो गया तो आज मेरा वीडिय खीर बना रहे हूं यहां पर खीर पकड़ा है देखिए तो खीर और उसके बाद यहां पर लगा के रख दी हूं देखिए यहां पर घी लगा के रख दी जो में घर में देशी घी बनाती हूं उसी से यहां पर रोटी और यह सब बना के रख दी हूं यहां पर रोटी कंपल जी बनांगी करहाई इतना अच्छा से जल जाता है और मेरा हाथ एक हाथ से में साफा नहीं कर पाती हूं पूरी तरह से इसलिए ऐसा रहता है मेरा करहाई आप लोग इसको माइंड मत किजिए यहां परवल में नमक खल्डी रख देंगे बस और कुछ नहीं रखेंगे यहां पर नमक अबटेर द्हाब देंगे स्थी कराएं भाजी बन जाएगा उसके बाद सबजी कराएंगे कि परवल का भाजी बन गया है, पक गया, अब इसे अची तरह से खाली कर लेंगे और इसमें स्वाबिन की सबजी बनाएंगे, थोड़ा सा ही खीर बनाई हूं बट बहुत सुन्दर खीर बनाए देखिए, अब इसमें परवल का भाजी बन गया, देखिए, परवल का भाजी बन गया, रोटी बन गया, रोटी में दिखाई हूं आपको, यहां पर रोटी है, यहां पर भुजिया है, भुजिया बन गया, आप यहां पर स्वाबिन की सबजी बना ले रही हूं, स्वाबिन की सबजी फटाफट बन यहां पे तेल चेला दी उसी करहाई में देखिए स्ष्राविन की सब्जी में बना रही हूं सब मसाला रख दी आप लोको दिखाना है बुल्गाद्रक लसुन जीरा धनिया यही सब रखी हूं अब अच्छी तरस इसे भून लोंगी भूनने के बाद इसमें पानी रखंगे बून रही हूं यहां पे रोटी है यहां पे सब्जी है यहां पे भाजी है तो आच एखाना यही था दोस्तों बैबाई तकालो तकालो